नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज पार्ट नंबर है 14। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BA second year Hindi model question के बारे में, क्योंकि आप में से बहुत सारे छात्रों का यही क्वेश्चन आ रहा था कि सर BA second year की जो हिंदी सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड भी Model Question Paper बनाइए। तो फाइनली आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। आप इंडिया के किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्र हो, सभी के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो सभी यूनिवर्सिटी के BA first year, second year, third year year के छात्रों के लिए कंपलसरी होता है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों ये सारे क्वेश्चन पिछले जो कई सालों में रिपीट हुए हैं, यानी प्रीवियस ईयरों में पूछे गए सारे क्वेश्चन हैं, तो ध्यान से एक एक क्वेश्चन समझिएगा, ठीक है। और ये आप अपनी वेबसाइट है और ये यूट्यूब न्यू चैनल है, अगर आप इससे ज्वाइन होना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों का लिंक मिल जाएगा, तो आप यहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं। ये वेबसाइट आप लोगों के लिए बनाई है, यहाँ पर BA से B.Sc B.Com से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आंसर आपको यहाँ पर मिलेंगे, ऑनलाइन स्टडी आप कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। चलिए क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन है वो लघु उत्तरीय नहीं, सॉरी अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन है। आप सभी को मालूम है कि BA second year में कुछ बहुविकल्पीय, कुछ अति लघु उत्तरीय, कुछ लघु उत्तरीय और कुछ विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन है वो लगभग, अ, 20 से 30 नंबर के आते हैं, यानी कि 10 क्वेश्चन तो 100% ही रहते हैं। यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग हो सकता है किसी यूनिवर्सिटी में 10 हो, किसी में 15 क्वेश्चन हो, किसी में 20, ऐसे हो सकते हैं, ठीक है। तो एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, यानी कुल मिला के 20 से 30 नंबर के अत-, अ, अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन आते हैं। तो अगर इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन अगर आप ध्यान से समझेंगे, ठीक है, ध्यान से समझेंगे इन सभी क्वेश्चनों को, तो आने वाले एग्जाम में आपको यही सारे क्वेश्चन लगभग एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो अगर आपकी तैयारी अभी से रहेगी तो आपको ज़्यादा आगे मेहनत नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि ये क्वेश्चन लगातार रिपीट हुए एग्जाम में, तो इस बार भी आने के चांसेस हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, क्या देखते हैं, लिखा है कि कामायनी किस युग की रचना है। तो जिन छात्रों को मालूम है कि कामायनी किस युग की छत-, किस युग की रचना है, तो वो बेशक कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो बिना देरी के कुछ क्वेश्चन का आंसर तो मैं आप लोगों को बताऊंगा, कुछ क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को बताना है, ठीक है। अगर सभी क्वेश्चनों का आंसर मैंने इस वीडियो में नहीं रखा है, अगर आपके ज़्यादा कमेंट आते हैं कि सर नहीं आप क्वेश्चन के साथ आंसर भी प्रोवाइड करिए लिख के, तो हम वो भी प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन जो होते हैं उनको लिखना पड़ता है, ठीक है। कम से कम तीस से, अ, सॉरी पच्चीस से तीस वर्ड में लिखने होते हैं उसके आंसर, क्योंकि आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा और आंसर शीट मिलेगी, तो आंसर शीट में आप लोगों को लिखना होगा कि कामायनी जिस युग की रचना उसका नाम। तो मैं आप लोगों को इसका आंसर बता देता हूँ फिलहाल। कामायनी छायावाद, अ, युग की रचना है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आता ही आता है क्वेश्चन, ठीक है। इसकी जो रचना है वो सन 1936 में होगी, तो ये भी मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जो क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट लगे उसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा या फिर आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं।
दूसरे क्वेश्चन की बात करें तो दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि किस राज परिवार से पंत जी का घनिष्ठ संबंध था। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जियो जो छात्र BA फर्स्ट ईयर या सेकेंड सॉरी सेकेंड ईयर के हैं, उन्होंने बुक खरीदी है या फिर सीरीज खरीदी है तो उनको तुरंत मालूम हो जाएगा, क्योंकि उसमें डीपली पूरा उनके पंत जी के बारे में, उनके जीवन परिचय पे उनके बारे में डिस्क्राइब किया गया है। तो हो सकता है जो छात्र क्वेश्चन नहीं पढ़ रहे होंगे उनको इसका आंसर नहीं मालूम होगा, क्योंकि पढ़ने के बाद ही मालूम होगा उनकी स्टोरी। तो जो पंत जी थे उनका जो संबंध था, मैं आपको बता दूं कि प्रताप जिले के काला कंकार राज परिवार से था। प्रताप जिले के काला कंकार राज परिवार से पंत जी का घनिष्ठ संबंध था। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि राम कथा पर आधारित निराला की रचना का नाम बताइए। तो राम कथा पर आधारित निराला जी की यानी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की जो रचना है वो आप लोगों को बताना है। ठीक है, तो मैं आपको बता देता हूँ इसका भी आंसर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कि राम की शक्ति पूजा। ठीक है, राम की शक्ति पूजा आप लोग समझ लीजिएगा, और आंसर आप लिखना चाह रहे हैं तो अपने नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, या फिर आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि नई कविता के प्रमुख कवियों का नाम लिखिए। तो नई कविता से रिलेटेड हंड्रेड परसेंट एग्जाम में क्वेश्चन आना ही आना है, तो ये आप लोग नोट करके लिख लीजिए। तो नई कविता के जो प्रमुख कवि हैं उनका क्या क्या नाम है, नंबर वाइज करके आप लोगों को पॉइंट वाइज करके उनको लिखना है उनका नाम। ठीक है, नंबर एक ये कवि, नंबर दो ये कवि, नंबर चार ये कवि। ठीक है, चार पांच कवियों का नाम नाम लिखना है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अज्ञेय जी का संक्षिप्त जीवन परिचय दीजिए। तो आप लोगों को अज्ञेय जी का जो संक्षिप्त जीवन परिचय वो लिखना है, यानी कि अज्ञेय जी का जन्म कहाँ हुआ था, किस सन में हुआ था, उनकी पढ़ाई यानी कि एजुकेशन कितनी हुई, माता क्या नाम, पिता का नाम, उनकी मुख्य रचनाएं क्या हैं और उनका निधन कब हुआ था, बस यही उनका संक्षिप्त जीवन परिचय हो जाएगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि प्रयोगवाद का प्रवर्तक किसे माना जाता है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ भी कई बार चुका है, तो इस पर ध्यान दीजिएगा। ठीक है, प्रयोगवाद का प्रवर्तक किसे माना जाता है, तो आप लोगों को लिखना है यहाँ पर कि प्रयोगवाद का प्रवर्तक इनको माना जाता है। ठीक है, फिलहाल इसके आंसर मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगा, आप लोग इसे सर्च कर लीजिएगा या क्वेश्चन बैंक खरीदेंगे तो उसमें मिल जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब और किस सन में हुआ था, ये आप लोगों को लिखना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आ भी चुका है। ठीक है, तो इस पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। ठीक है, और मैं आपको बता दूं कि ये सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इन्हें क्वेश्चन को नोट डाउन कर, जैसे आपको कहीं क्वेश्चन मिले, ठीक है, आप लोगों को बताया जाए कि लगभग एग्जाम में यही सारे क्वेश्चन आएंगे, तो आप लोग क्या करेंगे, उन क्वेश्चनों को नोट डाउन कर लेंगे, बाद में उनका आंसर आप लोग ढूंढ ढूंढ के लिखेंगे। ठीक है, तो उसी तरह ये वीडियो है। ठीक है, तो क्वेश्चन आप लोग नोट डाउन जरूर करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केदारनाथ अग्रवाल का जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो केदारनाथ जी से रिलेटेड भी कई सारे BA Second Year में क्वेश्चन आते ही आते हैं हिंदी में, तो इसको भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, आंसर ढूंढ लीजिएगा, मिल जाएगा आसानी से। अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो नेक्स्ट वीडियो से मैं उसका आंसर भी बताने की कोशिश करूंगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि केदारनाथ अग्रवाल की रचनाओं का नामोल्लेख कीजिए। तो इनकी रचनाओं का क्या नाम है, कौन कौन सी है, नंबर वाइज करके आप लोगों को पॉइंट वाइज लिखना है। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। लिखा है बादल को निराला ने क्या कहकर संबोधित किया था। तो बादल को सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने क्या कहकर संबोधित किया था, संबोधित किया था या पुकारा था, तो वो आप लोगों को लिखना है यहाँ पर। इसके बारे में इसका आंसर अगर आप बुक पढ़े होंगे तो आप लोगों को सिंपल सा नॉलेज होगा इसके बारे में, तुरंत आप बता दें क्या कहकर पुकारा था। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंत जी का कौन सा महाकाव्य लोक जीवन का महाकाव्य है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया, तो इस पर भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। लिखा है कि पंत की काव्य भाषा पर प्रकाश डालिए। तो पंत जी की जो काव्य भाषा थी उस पर आप लोगों को थोड़ा डिस्क्राइब करके डिटेल में लिखना है। दो से दो सॉरी तीन चार लाइन तो आप लोगों को लिख लेना है, यानी कि twenty five to thirty word में। ठीक है, तो आप लोग लिख दीजिएगा, कोई ज़्यादा खास नहीं है। इसका आंसर आप लोगों को आपके बुक में या नेट पे मिल जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। लिखा है कि मैथिली शरण गुप्त की प्रमुख रचनाओं का नामोल्लेख कीजिए। तो मैथिली शरण जी की जो प्रमुख रचनाएं हैं उनका आप लोगों को नाम लिखना है, बस कुछ नहीं करना है। लिखना है कि मैथिली शरण गुप्त जी की प्रमुख रचनाएं इस प्रकार हैं या फिर ये हैं, उसके बाद पॉइंट लिख दीजिए, ये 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 ये, ठीक है, बस आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। लिखा है कि कामायनी के अंतिम सर्ग का क्या नाम है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम में कई बार ये आ चुका है, तो आप लोग इस पर जरूर ध्यान दीजिएगा और इसको जरूर याद करके जाइएगा। देखते हैं अगले क्वेश्चन की और कौन सा है। लिखा है कि प्रगतिवाद युग कब से कब तक माना जाता है। तो प्रगतिवाद युग से रिलेटेड हंड्रेड प्रयोगवाद और प्रगतिवाद युग से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आना ही आना है, इसको मैं जहाँ कहूँ हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ। तो ये आप लोग ध्यान में रखिएगा कब से कब तक माना जाता है। तो इसका राइट आंसर मैं आप लोगों को कहूँ तो बता दूँ, फिलहाल बता देता हूँ। प्रगतिवादी युग उन्नीस सौ छत्तीस से उन्नीस सौ तैंतालीस तक माना जाता है। ठीक है, उन्नीस सौ छत्तीस से उन्नीस सौ तैंतालीस तक। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की पुत्री का क्या नाम था। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की पुत्री का क्या नाम था, चलिए इसका भी आंसर हम आपको बता देते हैं। इसका आंसर हो जाएगा सरोज। क्वेश्चन का क्वेश्चन ये एग्जाम में आ गया तो आप लोग लिख दीजिएगा सरोज, निराला जी की पुत्री का नाम सरोज था। अगला क्वेश्चन है कि सुमित्रा नंदन पंत का जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो सुमित्रा नंदन पंत का जन्म, मैं इसका भी आंसर आप लोगों को बता देता हूँ। आप लोगों को लिखना है कि सुमित्रा नंदन पंत जी का जन्म बीस मई बीस मई सन उन्नीस सौ उन्नीस सौ में अल्मोड़ा जनपद के कौसानी नामक ग्राम में हुआ था। फिर से मैं क्वेश्चन का आंसर बता देता हूँ। सुमित्रा नंदन पंत जी का जन्म 20 मई 1900 को रविवार को अल्मोड़ा जनपद के कौसानी नामक ग्राम में हुआ था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा, निराला जी के कवि जीवन पर जीवन का प्रारंभ किस कविता से हुआ था? यानी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की जो जीवन था वो किस कविता से उन्होंने प्रारंभ किया था? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान से इसका आंसर आप लोग लिख दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि द्विवेदी युग का नामकरण किसके नाम पर किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम में ये आना ही आना है, कई बार आ चुका है पिछले सालों में। तो इसका मैं आप लोगों को हिंट दे देता हूँ दो, एक तो महावीर प्रसाद द्विवेदी, दूसरे हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। इनमें से कौन सा राइट आंसर आप लोगों को कमेंट में बताना है कि किनके नाम पर द्विवेदी युग का नामकरण हुआ था। ओके, दो ऑप्शन है, इनमें से कौन सा सही आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगला क्वेश्चन है कि त्रिलोचन शास्त्री का जन्म कब और कहाँ हुआ था? त्रिलोचन शास्त्री का जन्म कब और किस सन में हुआ था, कहाँ हुआ था, ये आप लोगों को लिखना है इसका आंसर। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में बस इतने मैंने ट्वेंटी क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय इंक्लूड किए थे जो कि BA Second Year और थर्ड ईयर के स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है हिंदी के। तो आप लोग अगर ये सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ के और अच्छे से पढ़ के जाते तो एग्जाम में आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी आने वाले एग्जाम में। तो अगर आप इसी तरह के और क्वेश्चन चाहते हैं तो कमेंट करके बताइए। आपको किसी सब्जेक्ट का Model Question Paper चाहिए तो बेशक बताइए, हम उसको प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मॉर्निंग और इवनिंग की क्लासेस दोनों ज्वाइन करिए। हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।